मुबारक हो दोस्तों, जो 75 सालों में नहीं हुआ वो अब देखने को मिल रहा है। जो 75 सालों में आप सभी ने नहीं देखा वो अब आप देखिए और देखिए कि किस तरीके से देश की जनता जो है वो कहां से कहां तक पहुंच गई है। खासकर उन अंधभक्तों की बात करें, माफ कीजिएगा अंधभक्त नहीं, मोदी भक्त, जो मोदी जी के भक्ति में लीन रहते हैं, उन भक्तों का भी आज हश्र ऐसा हो गया है कि वो भी लाइन लगने पर उतारू हैं, क्योंकि मोदी जी ने सबका दिल लूट लिया है, सबका दिल ले लिया है। मोदी जी की भक्ति में कोई कमी नहीं आना चाहिए। आज भक्तगण भी झूम रहे होंगे कि भैया हमने बहुत बेहतरीन सरकार चुनी है, जो 9 सालों में देश को इतनी तरक्की, इतनी तरक्की, इतनी तरक्की पर पहुंचा दिया है कि वो आज खुद लाइनों में लगे हैं। दरअसल दोस्तों आप समझ नहीं रहे होंगे ना कि क्या बोल रही हूं मैं, तो चलिए आपको पूरी डिटेल में बताती हूं कि क्या बोल रही हूं। ये जो वीडियो आपको नजर आ रहा है, ये जो लंबी लंबी लाइनें हैं, दिखाई दे रहा है आपको ये वीडियो? इस वीडियो में 2-3 लंबी लंबी कतार है लाइन, और इस लाइन में महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, पुरुष हैं, सब कोई नजर आ रहे हैं। और पता है क्यों? जो कल तक 4000 5000 का पेट्रोल होने का दावा कर रहे थे कि हम लाएंगे तो मोदी जी को ही, वो आज लाइन में क्यों लगे हैं? वो कह रहे थे कि चाहे पेट्रोल महंगा हो जाए, चाहे सिलेंडर महंगा हो जाए, सब्जी दाल महंगा हो जाए, लेकिन मोदी जी विश्वगुरु हैं और आएंगे तो मोदी ही। उन ऊंची ऊंची बिल्डिंगों में रहने वाले आज लाइन में क्यों खड़े हैं, क्यों लाइन में लग गए हैं? तो चलिए बताती हूं लाइन में क्यों लगे हैं। क्योंकि ये जो टमाटर है ना दोस्तों, बीते कुछ महीनों से जो टमाटर का दाम आसमान छू रहा है, टमाटर लाल हो रहा है, उस टमाटर की महंगाई देखकर ये ऊंची ऊंची इमारतों में रहने वाले, बड़ी बड़ी सोसाइटी में रहने वाले जो लोग हैं, वो कुछ पैसे सस्ते होने के कारण लंबी लंबी लाइन में लग चुके हैं। अब आप सोचिए, मोदी जी अपने भक्तों को भी लाइन में लगा चुके हैं, तो हम और आप या और देश की आवाम जो है वो क्या करेगी और किस तरीके से इस महंगाई के मार से बचेगी। दरअसल दोस्तों, इस सोसाइटी में प्रशासन के जरिए जो है अभी 240, 250 या 270 के करीब टमाटर पहुंच चुका है।
जी हाँ, सेब से भी ज्यादा महंगा, मुर्गा से भी ज्यादा महंगा, मछली से भी ज्यादा महंगा अब टमाटर का दाम है। जो 75 साल में भी हमने आपने कभी सोचा नहीं होगा कि दो चार पांच रुपए किलो वाला टमाटर वो 270 240 रुपए किलो मिलेगा। वो टमाटर प्रशासन के जरिए ट्रक में लाकर 140, 150, 170 के करीब बेचने का जो है सिलसिला शुरू किया गया बड़े-बड़े सोसाइटी में। तो उस टमाटर की थोड़ी सी महंगाई, थोड़ी सी बचत के लिए इन ऊंची-ऊंची बिल्डिंगों के लोग जो हैं वो सड़कों पर आ गए। इन्हीं ऊंची बिल्डिंगों पर, बिल्डिंग में रहने वाले लोगों के आपने कई बार वीडियो देखे होंगे दोस्तों कि किस तरीके से ये कहते थे कि महंगाई कहाँ है, महंगाई तो है ही नहीं। खुद मोदी जी की नेता मंत्री कह रही है कि जो टमाटर महंगा है तो खाना बंद कर दो या फिर गमले में उगा उगा कर खाओ। तो ऐसे भी बयान आए हैं। जनता की परेशानियों से किसी को मतलब नहीं है। हाँ, अगर आपको महंगाई लग रही है तो या तो आप खाना बंद कर दीजिए या तो फिर अपने घर में उगाना शुरू कर दीजिए। अब हर एक चीज आप अपने घर में ही उगाइए, चाहे आपके पास जमीन हो ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन आप या तो उस चीज को छोड़ दीजिए या तो फिर आप खुद से उगाना शुरू कर दीजिए, खुद से ही किसानी करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इस देश में महंगाई जो है वो बढ़ती ही रहेगी, ऐसे ही बढ़ती रहेगी, लगाम नहीं लगेगा। हाँ, जब जब चुनाव होगा 2-4 रुपए कम कर दिए जाएंगे, लेकिन उसके बाद फिर जैसे ही चुनाव खत्म होगा और एक कोई भी पार्टी जीत गया, फिर उसके बाद महंगाई ऐसे ही आसमान पर। आज समझ में नहीं आता है दोस्तों कि स्मृति ईरानी जैसी जो विपक्ष में पहले हुआ करती थी वो कितना शोर मचाती थी, सिलेंडर को लेकर, आलू प्याज के दाम को लेकर जरा सा बढ़ जाता था तो वो इतनी ज्यादा रोड पर निकल आती थी, मनमोहन सरकार को चूड़ियां भेजने लगती थी, सर पर सिलेंडर उठाकर हंगामा करती थी। लेकिन 9 साल में जो जनता की स्थिति है उस स्थिति पर सबके सब खामोश हो गए, सबके सब चुप हो गए। सबकी चुप्पी बयां कर रही है कि क्या इनको जनता की परेशानियों से कोई भी फर्क पड़ रहा है। क्योंकि मीडिया में तो खैर आपको ये सब बताया नहीं जाएगा, मीडिया दिखाएगी, मीडिया तो हिंदू और मुसलमान लड़वाने में व्यस्त है, मीडिया मौलवी और पंडित को लड़वाने में व्यस्त है, क्योंकि मीडिया का काम यही है। आपका, आपका दुख, आपकी तकलीफ, आपकी परेशानी अगर उसे दिखाई दी होती तो सैंडविच वाली पत्रकारिता नहीं हो रही होती दोस्तों। सैंडविच लेकर स्टूडियो में बैठकर पत्रकारिता नहीं कर रही होती, टमाटर वाली पत्रकारिता करती और दिखाती कि टमाटर कितना महंगा हो गया है, टमाटर कितना लाल हो गया है और जनता कितनी परेशान है। अब यही वीडियो जब से सामने आया है दोस्तों, लोग तरह तरह के से शेयर कर रहे हैं। लोकेश राय जो है वो इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि हाई राइज में रहने वाले हाई प्रोफाइल लोग भी सस्ते टमाटर लेने के लिए लाइन में लगे हैं। ये लाइन महागुन सोसाइटी की है, जहां प्रशासन ने 130 रुपए किलो की दर से टमाटर बेचे हैं और लाइन देखकर लगेगा कि फ्री में बच रहा है। टमाटर ने दर बदर कर दिया है लोगों को। अब सोचिए, जिन लोगों को महंगाई कुछ नहीं लगती थी, आज वो महंगाई का रोना लेकर 130 रुपए का टमाटर बेचने जब प्रशासन के जरिए लगाया गया ट्रक, तो ये लोग अपने अपने बिल्डिंगों से उतरकर लाइन में लग गए हैं। तो ये स्थिति हो गई है। एनबीटी दिल्ली जो है वो शेयर कर रहे हैं कि महागुन सोसाइटी में टमाटर ऑन सेल होने पर लेने वालों की लंबी लाइन लग गई है। 130 रुपए किलो टमाटर मिल रहा है। आगे आफरीन, सदफ आफरीन जो है वो ट्वीट करते हुए लिख रही हैं दोस्तों कि 75 साल में पहली बार खुद के मेहनत से कमाए हुए पैसे को बचाने के लिए लाइन में लगाया है। 75 साल में पहली बार अब टमाटर के लिए लाइन में लगा दिया है। मंडी में टमाटर 200 रुपए किलो है, प्रशासन यहाँ 120, 130 में बेच रहा है, इसलिए इतनी लंबी लाइन यहाँ पर लगी है। ऐसा ही सचिन गुप्ता की तरफ से भी शेयर किया गया है कि ये लाइन टमाटर खरीदने के लिए लगी हुई है। जिला प्रशासन 130 रुपए टमाटर उपलब्ध करवा, करवा रहा है, जबकि गाजियाबाद की मार्केट में टमाटर का जो रेट है वो 200 रुपए किलो पार कर चुका है। अलग-अलग जगह अलग-अलग रेट है दोस्तों। तो ये स्थिति बन चुकी है। अब आप सोचिए, जो मोदी जी को के एक बात पर ताली थाली पीटना शुरू कर देते थे, दिया मोमबत्ती जलाना शुरू कर देते थे, आज टमाटर की थोड़ी सी महंगाई जो है रेट कम क्या किया प्रशासन के जरिए, ये लोग लाइन में लग चुके हैं। तो इनको भी अब समझ में आ रहा होगा कि महंगाई क्या है। और जब जेब पर पड़ती है ना दोस्तों महंगाई की मार, तो ऐसे ही अच्छों अच्छों का ठिकाना लग जाता है, अकल ठिकाना लगने लग जाता है। जो 5000 और 500 रुपए लीटर पेट्रोल डीजल की बात कर रहे थे भरवाने की, वो 130 रुपए में ही सिमट कर रह गए हैं कि 130 रुपए का टमाटर चलो जल्दी जल्दी खरीद लेते हैं, नहीं तो बाजार में 200, 230, 240, 250 ऐसे मिल रहा है। तो ये स्थिति है दोस्तों कि हमारे देश में आज भक्त लोग भी लाइन में लगने को मजबूर हो गए हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।